Hello friends, welcome to my SPD Online Study channel. दोस्तों देखिए यहाँ पे मोशन इन स्ट्रेट लाइन का जो आप यहाँ पे देख रहे हैं पार्ट टू वो कराए जाएंगे। अगर पार्ट वन आप नहीं देखे हैं तो उसे आप जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं motion in straight line part two का सबसे पहला नंबर क्वेश्चन। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और bell icon press कर दी-, कर दीजिए, जिससे कि हम अगर जैसे ही video upload करें तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नंबर क्वेश्चन देखते हैं। एक कण जो है दो मीटर पूर्व और फिर चार मीटर उत्तर और फिर पाँच मीटर पश्चिम की ओर बढ़ता है तो इसका दूरी क्या होगा। A particle moves two metre east, then four metre north, then five metre west, the distance is. तो देखिए डिस्टेंस पूछ रहा है, आसाम से इसे आराम से आप इसे ऐड कर दीजिए, आपका डिस्टेंस फाइंड हो जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा ए हो जाएगा। आप इसे ऐड कीजिएगा four two six, six five eleven हो जाएगा। तो इसका जो डिस्टेंस होगा वो हो जाएगा इलेवन मीटर। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट नंबर को जो क्वेश्चन बोला, if a body, if a body in straight line with velocity v one for one by third time and for remaining time with v two, find average velocity. बोल रहा है इसका कि जो एक पिन है वो we one वेग के साथ सीधी रेखा में वन बाई थर्ड समय के लिए चलता है और शेष बची जो समय है उसके लिए we to वेग से चलता है, तो औसत वेग क्या होगा। आपको पता है एवरेज वेलोसिटी बराबर total displacement upon time interval, आपको पता है। तो सबसे पहले हम लोग इसका डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे। तो डिस्प्लेसमेंट इसमें दिया नहीं है, हम लोग डिस्प्लेसमेंट फाइंड करेंगे। तो इसका डिस्प्लेसमेंट हम लोग फाइंड करेंगे, आपको पता है speed equal to distance upon time. तो डिस्टेंस हम लोग निकालेंगे तो स्पीड इंटू आपका जो स्पीड इक्वल इंटू टी हो जाएगा। तो देखिए स्पीड इसका दिया है we one, पहले का हम लोग डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे, पहला डिस्प्लेसमेंट डी वन निकाल रहे हैं, तो स्पीड इसका दिया है we one और टाइम दिखे, देखिए तो अगर टोटल टाइम हम टी मान लें तो इसका टी का वन बाई थर्ड समय के लिए we one वेग से चलता है, यानी वन बाई थर्ड यानी टी का वन बाई थर्ड टाइम हो जाएगा तो टी बाई थ्री हो जाएगा। तो एक का डी वन हम लोग का निकल गया V T by V one T by three, इसका हो गया। दूसरे का हम लोग इसी तरह डी टू निकालेंगे तो उसका जो स्पीड है ये we to दिया है और टाइम हम निकालेंगे शेष टाइम कितना होगा, अगर टोटल टाइम टी है और वन बाई थर्ड समय के लिए we one से चला तो अगर T minus T by three करेंगे यानी वन बाई थर्ड घटा देंगे उसमें से, तो जो शेष बचेगा वो टू टी बाई थ्री होगा। आप उसे फाइंड कीजिए। देखिए अगर टी में से तो V two into two T by three हो जाएगा, यानी डी वन हो गया total displacement D one V T by three हुआ, डी टू हो गया two V two by three. तो देखिए यहाँ पे टोटल डिस्प्लेसमेंट हम लोग का हो गया V one into T by three, V two into two T by three, और जो इसका टोटल टाइम है ये हो गया टी। टोटल टाइम को हम टी मान लिए हैं, आप एक्स मानकर भी बना सकते हैं, आपको जैसे आसानी लगे जैसे सुविधा लगे उससे आप बना सकते हैं। तो टोटल टाइम टी मान है, तो देखिए टोटल डिस्प्लेसमेंट हम लोग का हो गया V one into T by three plus V two into T two by three और इसका टी हो गया। और जब इसे हम लोग फाइंड करेंगे, जब इसे आपको कैंसिल आउट करेंगे तो देखिए टी से टी अगर कॉमन निकाल काट दिए तो इसका जो आएगा answer V one plus two V two by three, तो जो इसका आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ए। आप इसे अलग अलग भी लिख सकते हैं, V one by three plus two V two by three. Next हम लोग देखते हैं क्वेश्चन, इसमें से आपको बताना है सिलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। इसमें से बताना है कि इसमें से कौन सा कथन गलत है। वन है, ए है, बी है, सी है या डी है। तो सबसे पहले आप पढ़िए इसे। देखिए बोल रहा है औसत वेग की, औसत वेग पथ की लंबाई है जिसे समय अंतराल से विभाजित किया जाता है। तो पहला नंबर जो होगा वो हो गया गलत, पहला ही आपका गलत है। दूसरा, क्योंकि औसत वेलोसिटी होता है displacement upon total time interval, तो टी से तो डिवाइड कर रहा है लेकिन यहाँ पर दिया है लेंथ, लेकिन यहाँ पे होगा डिस्प्लेसमेंट, तो आपका फर्स्ट गलत हो गया। सेकंड हम लोग देखेंगे सामान्य तौर पर वेग के परिमाण की तुलना में गति अधिक होती है, ये तो सही है, वेग का परिमाण जो होता है उससे अधिक होता है गति, स्पीड। थर्ड नंबर हम लोग देखते हैं एक गैर शून्य वेग के साथ किसी दिए गए दिशा में जाने वाले कण में शून्य गति हो सकता है। इसका जो शून्य गति कैसे हो सकता है, अगर मान लीजिए किसी का वेलोसिटी जीरो नहीं है तो गति शून्य कैसे हो सकता है, तो ये आपका थर्ड नंबर गलत दिया है, फर्स्ट नंबर गलत दिया है, और फोर्थ है देखिए औसत वेग का परिमाण औसत गति के बराबर होता है, तो फोर्थ नंबर होगा वो होगा गलत हो गया। तो आपका जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वन है, थ्री है और फोर है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे क्वेश्चन आपका 24 number question, a particle moves in a straight line, a particle moves in a straight line with velocity 6 metre प्रति सेकंड एंड 3 मीटर प्रति second for time interval which are in ratio one अनुपात दो यानी one ratio two, find average velocity. तो देखिए टोटल डिस्प्लेसमेंट, टोटल टाइम हम लोग को पता है, टोटल टाइम दिया है एक एक्स दिया, मान लीजिए अगर वन को हम लोग एक्स मानिए तो इसका टू एक्स हो गया, अगर रेशियो में दे तो आप इसको एक्स टू एक्स मानकर आराम से बना लीजिएगा, उसका आंसर आपसे निकल जाएगा। तो इसका दोनों का अगर टोटल टाइम यहाँ पे थ्री एक्स है, थ्री एक्स हो गया, और डिस्प्लेसमेंट हम लोग को दिया नहीं है, फाइंड करना है। तो जिस तरह पहले वाले क्वेश्चन में हम लोग फाइंड किए displacement, speed equal to distance upon time से, तो डी हम लोग निकालेंगे, डी वन निकालेंगे तो स्पीड दिया है सिक्स मीटर प्रति सेकेंड और पहला का टाइम इंटरवल दिया है सिक्स, तो सिक्स एक्स हो गया।
पहला का सिक्स, पहला का हो गया सिक्स एक्स, फिर इसी तरह डी टू निकालेंगे तो डी टू का दिया है, देखिए डी टू का जो वेलोसिटी दिया है वो स्पीड दिया है थ्री और उसका जो टाइम इंटरवल है टू एक्स हो गया, तो ये भी इसका भी सिक्स हो जाएगा, यानी D one equal to six, six x, D two बराबर सिक्स एक्स। और जब हम लोग को डिस इसका एवरेज वेलोसिटी फाइंड करना है तो दोनों को हम लोग ऐड कर देंगे, total displacement upon total time interval होता है, तो टोटल डिस्प्लेसमेंट हमका हो गया सिक्स और सिक्स टू जोड़ेंगे तो ट्वेल्व एक्स हो जाएगा, और इसका टोटल टाइम हम लोग को पता है थ्री एक्स हो गया है, एक्स एक्स गलत काट देंगे और थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो फोर मीटर प्रति सेकेंड हो जाएगा। So answer C will be right. C number इसका जो होगा वो हो जाएगा फोर मीटर प्रति सेकेंड। आप इसे आराम से बना सकते हैं। देखिए इस सब पे क्वेश्चन आपके एक दो आते ही हैं, दो नहीं एक जरूर आ सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं twenty five number question, a particle moves from two comma three metre to four comma one metre, the magnitude, magnitude of displacement is. Displacement हम लोग को बताना है, इतना से इतना मीटर तक चलता है, कोई पार्टिकल्स है, कोई बॉडी है या कोई कण है। तो देखिए इसको हम लोग ले लेंगे, अगर वेक्टर में चेंज करें तो two I plus three J, S one हो गया two I plus three J, S two हो गया फोर आई प्लस जे। तो हम लोग को डिस्प्लेसमेंट फाइंड करना रहता है तो S two minus S B S one कर देते हैं, तो इसका डिस्प्लेसमेंट निकल जाएगा two I minus two J. इसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो इसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो इसका टू टू जा फोर हो जाएगा प्लस टू टू जा फोर हो जाएगा, तो इसका जो मैग्नीट्यूड निकलेगा टू रूट टू हो जाएगा, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सी। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखेंगे twenty six number question. Twenty six number question में देखिए क्या बोल रहा है, which of the following is not possible for a body in uniform motion. बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा पिंड एक समान गति में संभव नहीं है। एक समान गति में संभव होने के लिए आपका जो डी है और टी के बीच जो ग्राफ होगा वो होगा सीधी रेखा में, तो ये दोनों फॉलो नहीं कर रहा है, इसलिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा सी। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, a man, a man leaves his house for a cycle ride, he comes back to his house after an half hour after covering a distance of one kilometre, what is his average velocity for the ride. यानी एक आदमी है वो अपना घर छोड़कर साइकिल से चला जाता है, लेकिन वन एक वन किलोमीटर तय करने के बाद फिर पुनः वो अपने घर आ जाता है, तो इसका एवरेज वेलोसिटी फाइंड करना है। तो इसका जब एवरेज वेलोसिटी फाइंड करेंगे तो इसका जो फाइंड करेंगे तो इसका डिस्प्लेसमेंट तो हो जाएगा जीरो, क्योंकि जहाँ तक गया फिर वहाँ से पुनः वापस आ गया तो इसका डिस्प्लेसमेंट तो जीरो हो जाएगा। अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो है तो इसका velocity, average velocity will be also zero, तो इसका जो आंसर होगा A will be right. Next हम लोग देखेंगे क्वेश्चन आपका ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आप इसे पढ़िए और खुद से आंसर फाइंड कीजिए।
बोल रहा है what determines the nature of the path follow by the particles. एक कण के बाद पथ की प्रकृति क्या निर्धारित करती है? वेग, त्वरण दोनों या ए होगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा आपका डी होगा। अब डी कैसे होगा, देखिए यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया गया है। मार्ग की प्रकृति वेग की दिशा और त्वरण की दिशा से तय होती है, ये तो आपको पता है। वेग की दिशा और त्वरण की दिशा जो मार्ग की प्रकृति है यानी जो नेचर ऑफ पाथ है वो उसकी वेग की दिशा और त्वरण की दिशा से तय होती है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो आपका डी, बी और सी दोनों, वेग और त्वरण की दिशा से दोनों। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं 29 number question, the graph between displacement and time for a particle moving with uniform acceleration is straight line with a positive slope, parabola, ellipse या straight line parallel to time axis. बोले समान त्वरण के साथ गतिमान एक कण के लिए विस्थापन और समय के बीच का ग्राफ क्या होगा? तो विस्थापन और समय के बीच जो ग्राफ होगा आपको पता होगा, एक समान त्वरण के लिए विस्थापन और समय के बीच जो ग्राफ होता है वो होता है ऐसा होता है। तो आपको पता ही है किसका ग्राफ है, परवलय का। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा बी। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे क्वेश्चन 29 के बाद 30 number question, the acceleration of a particle, the acceleration of a moving body can be found from area under velocity time graph, area under distance, slope of the velocity time graph, slope of the distance time graph. गतिमान दूरी समय ग्राफ के ढलान से। तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका 39 का जो आंसर होगा वेग समय ग्राफ के ढलान से फाइंड हम लोग कर सकते हैं। गतिमान पिंड के त्वरण को किससे ज्ञात किया जा सकता है? तो वेग समय ग्राफ के ढलान से। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा सी, क्योंकि भी और टी के बीच जो इसका जो ढलान हम लोग स्लोप फाइंड करते हैं टेन थीटा बराबर भी अपॉन टी होता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा सी। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखेंगे 31, acceleration of a particles change when direction of velocity change, magnitude of velocity change, speed change या बोथ ए एंड बी। कण का त्वरण बदलता है जब वेग की दिशा बदलता है तब, वेग का परिमाण बदलता है तब, गति बदलता है तब, या दोनों ए एवं बी। तो देखिए आपको पता होगा कण का त्वरण तभी तब चेंज होता है जब वेग की दिशा और वेग का परिमाण दोनों चेंज होता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा डी। 32 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, the incorrect statements from the following is या आर। इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट हम लोग को फाइंड करना है। प्रथम, शून्य वेग वाले पिंड में आवश्यक रूप से शून्य त्वरण नहीं होगा।
सेकेंड हम लोग देखेंगे शून्य वेग वाले पिंड में आवश्यक रूप से शून्य त्वरण होगा। थर्ड देखेंगे एक समान गति वाले पिंड में केवल समान त्वरण हो सकता है, असमान वेग वाले पिंड में शून्य त्वरण होगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा ए। ए कैसे होगा देखिए, इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट फाइंड करना है, जो गलत है उसी को फाइंड करना है। तो प्रथम देखिए, प्रथम जो है शून्य वेग वाले पिंड में आवश्यक रूप से शून्य त्वरण नहीं होगा, ये बात सही है, क्योंकि प्रोजेक्टाइल मोशन में हम लोग देखेंगे, प्रोजेक्टाइल मोशन में जब हम किसी पिंड को, जब कोई बॉडी को ऊपर फेंकते हैं तो देखते हैं कि यहाँ पे प्रोजेक्टाइल मोशन में यहाँ पे वेलोसिटी मैक्सिमम पॉइंट पे इसका हाईएस्ट पॉइंट पे वेलोसिटी इसका शून्य हो जाता है, लेकिन इसका एक्सेलरेशन जो नीचे की तरफ जी लगता है वो होता है। तो इसमें जी आपका अगर यहाँ पे तो वेलोसिटी शून्य हो जा रहा है, लेकिन यहाँ पे त्वरण लग रहा है, तो इसका जो त्वरण नीचे की तरफ जो लगता है तो यहाँ पे ये आपका सही है, यानी प्रथम शून्य वेग वाले पिंड में आवश्यक रूप से त्वरण त्वरण जो है वो शून्य नहीं हो सकता है। यहाँ पे तो भी शून्य है लेकिन यहाँ पे त्वरण शून्य नहीं है, तो इसका जो ए तो सही बोल रहा है। सेकेंड हम लोग देखते हैं शून्य वेग वाले पिंड में आवश्यक रूप से शून्य त्वरण होगा। शून्य वेग वाले पिंड में आवश्यक रूप से शून्य त्वरण होगा नहीं होगा, क्योंकि अब ये पता चल गया है। अभी प्रथम वाला जो हम लोग फर्स्ट स्टेटमेंट जो पढ़े हैं तो उससे पता चल रहा है कि अगर वेग शून्य है तो जरूरी नहीं है उसका एक्सेलरेशन शून्य होगा, तो सेकंड हम लोग का गलत होगा। थर्ड नंबर देखेंगे, एक समान गति वाले पिंड में केवल समान त्वरण हो सकता है, जब गति एक समान में हो तो उसका त्वरण एक समान नहीं हो सकता है, तो इसका जो आंसर थर्ड नंबर भी जो है वो गलत है स्टेटमेंट। फोर्थ नंबर स्टेटमेंट हम लोग देखते हैं, असमान वेग वाले पिंड में शून्य त्वरण होगा। असमान जिसका वेग वे, अगर वेग उसका चेंज हो रहा है तो उसका एक्सेलरेशन है कि उसका एक्सेलरेशन भी होगा, एक्सेलरेशन उसका शून्य नहीं होगा क्योंकि वेलोसिटी चेंज हो रहा है, असमान वेरी कर रहा है, तो अगर वेलोसिटी इसका वेरी कर रहा है तो इसका एक्सेलरेशन है वो शून्य नहीं हो सकता, इसलिए इसका जो स्टेटमेंट फोर भी है वो इनकरेक्ट है, तो इसका जो आंसर होगा ए, ए होगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखेंगे थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन कर लीजिएगा। Which of the following is the correct expression of the instantaneous acceleration? बोल रहा है कि which of the following is the incorrect, which of the following is the correct expression of the instantaneous acceleration, यानी इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन के लिए यानी तात्क्षणिक त्वरण के लिए इसमें से कौन सा जो रिलेशन है वह सही है। तो इसका फॉर्मूला पूछ दिया है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी होगा, ए बराबर D V upon D T. Next हम लोग क्वेश्चन देखते हैं थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन।
यदि कोई पिंड अचल त्वरण के साथ यात्रा करता है तो निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा स्थिर रहती है? यदि कोई पिंड अचल त्वरण के साथ यात्रा करता है यानी कांस्टेंट एक्सेलरेशन के साथ मूव करता है तो निम्नलिखित में से कौन सी जो इसका क्वांटिटीज है वो कांस्टेंट होगा? तो इसका जो कांस्टेंट होगा, अगर हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन करता है तो इसमें काइनेटिक एनर्जी इसका कांस्टेंट होता है, लेकिन यहाँ पे बता नहीं रहा है कि सर्कुलर है या वर्टिकली है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा डी। नेक्स्ट हम लोग 34 के बाद 35 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Velocity time curve of a body projected vertically upwards is parabola, ellipse, hyperbola या स्ट्रेट लाइन। बोला है vertically velocity time graph, velocity time graph of for a body projected vertically, यानी एक कोई पिंड है उसको ऊपर की ओर फेंका जा रहा है तो उस जो वेलोसिटी और टाइम का जो कर्व होगा वो क्या होगा, तो वो होगा सीधी रेखा में। 36 नंबर हम लोग क्वेश्चन देखेंगे। A bus start moving with acceleration 2 metre प्रति सेकेंड स्क्वायर, एक्सेलरेशन है तो स्क्वायर होगा। A cyclist 96 metre behind the bus start simul-, simultaneously towards the bus at 20 metre प्रति second. After what time will be what, uh, after what time will he be able to, यानी बस एक बस है जो 2 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर त्वरण के साथ आगे की ओर बढ़ना शुरू कर रहा है। एक साइकिल जो 96 मीटर प्रति, अ, 96 मीटर दूरी पर है, एक साइकिल चालक एक साथ 20 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से बस की ओर बढ़ता है, तो किस समय के बाद वह बस से आगे निकल पाएगा? तो देखिए इसको जब हम लोग इसका हम लोग फार्मूला से एस बराबर U T minus half A T square से फाइंड करेंगे। एस हम लोग का दिया हुआ है 96 मीटर, यू हम लोग का जो बस, अ, साइकिल का दिया है वो दिया है हम लोग का 20 मीटर प्रति सेकेंड, इसका टी होगी, टी नहीं दिया है, टी हम लोग को फाइंड करना है, माइनस हाफ ए हो गया इसका बस का जो एक्सेलरेशन दिया है वो 2 दिया है और टी स्क्वायर, तो हम लोग को टी फाइंड करना है। देखिए यहाँ पे माइनस इसलिए होगा क्योंकि कहीं ना कहीं बस का जो एक्सेलरेशन रिटार्डेशन हो रहा है तभी साइकिल उसको पकड़ पा रहा है, यानी बस कहीं ना कहीं वो धीमे हो रहा है और उसको पकड़ रहा है जो है वो साइकिल उसको टेकअप कर रहा है। तो इसका हम लोग जब फाइंड करेंगे 96 तो 2 से 2 हम लोग इसको काट देंगे, तो 96 equal to twenty T minus T square, तो ये द्विघात समीकरण हो गया। जब इसे आप फाइंड करेंगे तो इसका जो आंसर आ जाएगा एक 8 सेकेंड होगा, एक 12 सेकेंड होगा। देखिए यहाँ पे हम लोग जब देखेंगे तो यहाँ पर अगर उसको हम सॉल्व करेंगे, करेंगे तो T square minus twenty T plus ninety six equal to zero हो जाएगा।
जीरो होने के बाद जब इसे हम लोग द्विघात समीकरण में तोड़ेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा t into t minus eight, फिर यहाँ पे जब होगा यहाँ पे आपका टी माइनस एट तीन टी माइनस एट यहाँ पे हो जाएगा आपका ट्वेल्व। आप इसे सॉल्व कीजिएगा, आराम से सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पर लोग। तो इसका जो होगा टी माइनस एट बराबर जीरो और एक t minus twelve equal to zero. तो देखिए यहाँ पे दो आंसर आ रहा है, टी बराबर एट सेकेंड और टी बराबर ट्वेल्व सेकेंड। तो इसका जो इसमें जो आंसर दिया है, तो जो आंसर दिया है यहाँ पर देखिए यहाँ पर एट सेकेंड है, ट्वेल्व नहीं दिया है, तो इसका जो आंसर होगा वो आपका बी होगा। So answer B will be right. इसे आप द्विघात समीकरण से आराम से तोड़ लीजिएगा, आप बना लीजिएगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे question thirty seven number question. Thirty seven number question बोल रहा है एक गतिमान वाहन की रुकने की दूरी समानुपाती है। Stopping distance of a moving vehicle is directly proportional to. तो देखिए आपको पता है वी स्क्वायर बराबर U square minus two A S. रुक रहा है तो जाहिर सी बात है उसमें रिटार्डेशन हो रहा है, इसलिए यहाँ पर यू हो गया। अब फाइनल वेलोसिटी will be zero होगा इसका, तो you square बराबर टू ए एस। तो जो एस है वो डायरेक्ट प्रोपोर्शनल है, यानी प्रारंभिक वेग के वर्ग के समानुपाती है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा ए। नेक्स्ट हम लोग थर्टी एट नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं, the displacement of a particle is represented by the following equation, यानी एस बराबर देखिए थ्री टी क्यूब है, three t cube plus seven t square plus five t plus eight, where s is in meter and t is in second. The acceleration of the particle at t बराबर वन, t बराबर वन सेकेंड, t बराबर वन पर हम लोग को एक्सेलरेशन इसका फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम लोग इसका एक्सेलरेशन निकालेंगे, यानी हम लोग को एक्सेलरेशन फाइंड करना है, तो इसका डायरेक्ट हम लोग एक्सेलरेशन निकाल देते हैं। देखिए यहाँ पे पहले हम लोग भी निकालते हैं, मान लीजिए हम D S upon D T करेंगे, तो D S upon D T करेंगे तो थ्री थ्री या nine t square plus fourteen t होगा। और एक्सेलरेशन निकालेंगे तो इसे दो बार डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो दो बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसका हो जाएगा एटीन टी प्लस फोर्टीन। अब यहाँ पे टी बराबर वन पे फाइंड करना है, तो टी बराबर वन पे हम लोग वन रखेंगे तो इसका जो आएगा थर्टी टू मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर आएगा एक्सेलरेशन। तो इसका आंसर जो हो जाएगा आपका होगा सी नंबर, थर्टी टू मीटर प्रति second square. Thirty nine number question देखते हैं, if a train travelling at twenty metre प्रति second is to be brought to rest in a distance of two hundred metre then its retardation should be.
इसका रिटार्डेशन क्या होगा? यदि 20 मीटर प्रति सेकंड की यात्रा करने वाले ट्रेन को 200 मीटर की दूरी तय करने के बाद विराम में लाया जाता है तो इसकी मंदता क्या होगी? तो इसकी मंदता क्या होगी, इसका वही हम लोग फार्मूला लगाएंगे, वी स्क्वायर बराबर U square minus two A S. तो इसका फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जा रहा है तो you square बराबर टू ए एस हो जा रहा है। तो हम लोग को यहाँ पे रिटार्डेशन फाइंड करना है, तो you square यानी 20 मीटर प्रति सेकंड दिया है तो twenty into twenty, two into S दिया है टू हंड्रेड, और ए हम लोग को फाइंड करना है तो ए फाइंड करना है तो देखिए ये सब कट जाएगा तो इसका ए निकल जाएगा वन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो जो इसका आंसर हो जाएगा ए वन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। नेक्स्ट हम लोग देखें, देखिए यहाँ पे वन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। थर्टी नाइन के बाद फोर्टी नंबर क्वेश्चन हम देखते हैं। देखिए यहाँ पे ये ग्राफ से रिलेशन है, तो ग्राफ में आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, आपको ग्राफ देख लेना है। Which of the following graph gives the equation x बराबर v naught t plus half A t square, इसमें से कौन सा ग्राफ सही है? तो इसका जो ग्राफ होगा वो होगा सी will be right. आप ग्राफ देख लीजिएगा, इसका ग्राफ सही है, सी सही होगा। देखिए आपका ये मोशन इन स्ट्रेट लाइन का पार्ट टू खत्म हो गया। अब पार्ट थ्री और पार्ट फोर भी आएगा। सारे टॉपिक का सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो भी क्वेश्चन होगा वहाँ पे यहाँ पे आपको अपलोड किया जाएगा। अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिल, मिल रहा हो तो प्लीज़ अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे कि हम अगर, अगर अगला वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।